नमस्कार, मेरा नाम अर्शिया इकबाल है। मैंने एम ए इन इंग्लिश और बीएड किया है। मुझे शिक्षा के क्षेत्र में तेरह वर्षों का अनुभव है। मेरे ज़िले का नाम दुर्ग है। दुर्ग ज़िले को एजुकेशन हब के नाम से भी जाना जाता है। दुर्ग ज़िले में भिलाई इस्पात संयंत्र कारखाना है, जो कि एशिया के नंबर वन स्टील प्लांट में से एक है। दुर्ग ज़िले में एक सुंदर सा मैत्री गार्डन भी है, जहाँ पे गार्डन के साथ एक विशाल सा ज़ू भी है, जो बहुत प्रसिद्ध है। मैं सहायक शिक्षक के पद पर शासकीय प्राथमिक शाला सेक्टर सिक्स में पदस्थ हूँ। मेरे विद्यालय में तीन सौ बावन बच्चे पढ़ते हैं और सभी शहरी परिवेश के हैं। मेरी समस्या थी कि हम केवल पाठ्य पुस्तक से बच्चों को बेहतर तरीके से नहीं पढ़ा सकते। अ, मैंने जब अरविंदो सोसाइटी के ZIIEI कार्यक्रम का प्रशिक्षण प्राप्त किया तो मुझे पता चला कि बिना पैसे खर्च किए भी ऐसे नवाचार किए जा सकते हैं जिससे पढ़ाने के तरीकों को में सुधार किया जा सकता है। कोविड नाइन्टीन के आ, में जब हम ऑनलाइन कक्षाएँ लेना अपने आप में एक बड़ी चुनौती था, क्योंकि उस समय हम प्रोड्यूसर, डायरेक्टर और एक्टर भी खुद ही होते हैं। इनोवेटिव पाठशाला पाठ्यक्रम ने काफ़ी सहयोग मिला। इनोवेटिव पाठशाला पाठ्यक्रम में प्रशिक्षण से मुझे अपने विषय के विभिन्न गतिविधियों को आधार पर सिखाने का तरीका भी समझ आया। मैंने सीखा कि अनुभवात्मक शिक्षण के लिए बच्चों को गतिविधियों में शामिल करना चाहिए। प्रशिक्षण से मुझे बहुत फ़ायदा मिला। मैंने काफ़ी टूल्स के बारे में समझा और जाना। मेरे दिमाग में जो भी गतिविधियाँ चल रही थी, मैंने बच्चों के साथ क्रियान्वित कर पाई। प्रशिक्षण में मैंने ऑनलाइन पढ़ाने के नए नए तरीके सीखे, नए टूल्स के बारे में जाने, जैसे कॉन्सेप्ट मैपिंग, गेम्स, क्विज़, ये सब मुझे बहुत पढ़ाने में भी बहुत मज़ा आया। मुझे खुशी है कि इस कार्य को कराने में ZIIEI के प्रशिक्षक श्री पवन द्विवेदी सर ने मुझे बहुत मदद की। मैंने अपना आइडिया उनके साथ साझा किया और उन्होंने मेरी आइडिया को सुधारने में पूरी तरह से मेरा सहयोग दिया। पवन द्विवेदी सर ने हमारे जितने वेबिनार थे उसमें हमारे समस्याओं को हल करने का पूरा प्रयास किया। ऑनलाइन कक्षा लेने में तो हमारे पास बहुत सारे साधन थे, परंतु मोहल्ला क्लास या ऑफलाइन में जो समस्या आ रही थी, पवन सर ने उसका भी समाधान किया, पोस्टर और जो प्रिंट्स निकाल कर हमें उसे बताने के लिए कहा। मेरा विद्यालय रोल मॉडल स्कूल है। बच्चों का चौमुखी विकास पर ध्यान दिया जाता है। मैं श्री अरविंदो सोसाइटी और HDFC bank को ये मंच प्रदान करने के लिए दिल से धन्यवाद देती हूँ। धन्यवाद।